चौकीदार भर्ती जो कि ट्वेल्थ पास के लिए एक बहुत ही बड़ा अवसर है जो कि नौकरी लेने का, और ये बिना परीक्षा में डायरेक्ट भर्ती है और इसमें 18 से 40 साल तक के युवा अपना मतलब इसमें आप भाग ले सकते हो और इसका सैलरी आप लोग एक लाख छत्तीस हज़ार तक इसका सैलरी जा सकता है, ठीक है। और इसका फुल जानकारी आपको जीनियस जानकारी डॉट कॉम पर मिल जाएगा। और चलिए मैं आपको इसकी टोटल जानकारी दे देता हूँ, ठीक है। इसका सैलरी से लेकर आपको क्या क्या चाहिए, क्या क्या डॉक्यूमेंट है, और टोटल इसमें 65 पोस्ट हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको इसकी फुल डिटेल बताता हूँ क्या से क्या करना है। इस वैकेंसी का नाम Madhya Pradesh warehousing and logistic corporation Bhopal, ठीक है। और name of post chowkidar junior assistant and other. Total post 65 है, कुछ कुछ ऑफलाइन और कुछ कुछ ऑनलाइन है, ठीक है। लास्ट डेट 10 सितंबर और ये मध्य प्रदेश एमपी में जॉब लोकेशन है। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो वहाँ पर ये वाला वैकेंसी निकला और साढ़े पंद्रह से एक लाख तीन हज़ार छः सौ तक सैलरी जाएगी। कैटेगरी इसका वेयर हाउस जॉब। बात की जाए इसकी लास्ट डेट की तो वेयर हाउस चौकीदार भर्ती का नोटिफिकेशन 16 अगस्त को जारी कर दिया गया था, मतलब 16 अगस्त को इसका निकला था और शुरुआत 17 अगस्त से स्टार्ट हो गया था भराना इसका, और 10 सितंबर तक इसका लास्ट डेट है, ठीक है। और आवेदन पूरी प्रक्रिया होने के बाद कॉरपोरेशन द्वारा साक्षात्कार के लिए एक मतलब अलग नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा बाद में। और फिर इसका देख लेते हैं इसका पोस्ट का डिटेल, ठीक है। पोस्ट डिटेल भोपाल द्वारा कुल पैंसठ पैंसठ पद पर निकाला गया था वैकेंसी, और जिसमें से वेयरहाउस चौकीदार भर्ती अड़तालीस है, ठीक। और इंजीनियरिंग के लिए दो पद और सब इंजीनियरिंग संविदा के लिए एक पद और सहायता गुणवत्ता नियंत्रण के लिए पाँच पद, यानी कि जो चेक करता है सहायता गुणवत्ता नियंत्रण संविदा के लिए दो पद, सहायक लेखाकार के लिए चार पद, जूनियर सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए दो पद और स्टेनोटाइपिस्ट के लिए एक पद तय किया गया, ठीक है। पद कंफर्म हुआ आपका। बात की जाए इसका फ़ी का तो इसमें कोई भी एक्स्ट्रा फ़ी या फिर कोई भी चार्ज नहीं लिया गया, ठीक है। आप जो भी अप्लाई कीजिए फ्री है, ठीक है, निःशुल्क।
और आपका क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए वो आप लोग देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वेयर हाउस वॉचमैन भर्ती के लिए उम्मीदवारों को किसी भी अन्य शैक्षणिक स्थान से ट्वेल्थ पास होना तय है, ठीक है, मतलब चाहिए ट्वेल्थ पास होना है। और वहीं अन्य विभिन्न स्तरीय भर्तियों के लिए उम्मीदवारों, ठीक है, उम्मीदवारों के पास अनुसार मतलब पद के अनुसार डिग्री का, डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है, ठीक है। कोई भी डिग्री, डिप्लोमा या फिर आईटीआई, डिप्लोमा या फिर आईटीआई होना ज़रूरी है, ठीक है। और वहीं बात की जाए इसके एज लिमिट की, तो ये मतलब अठारह साल, अठारह साल से चालीस साल तय किया गया है। और अपने उम्र की गणना आप लोग को करना है तो उम्र की गणना एक अगस्त 2024 के आधारित पर इसका रखा गया, ठीक है। और, और वहीं की जाए बात सैलरी की, तो वेयरहाउस चौकीदार सैलरी जो कि भर्ती 2024 के लिए अन्य विभिन्न पदों के लिए अंतिम, अंतिम रूप से चयनित उम्मीदवारों को पद अनुसार पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये से एक लाख छत्तीस सौ रुपये तक, ठीक है, मासिक वेतन दिया जाएगा। और रही बात सिलेक्शन प्रोसेस की, तो Wayhouse Chowkidar Vacancy 2024 सहित किसी भी अन्य भर्ती के लिए लिखित परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी, ठीक है, कोई भी एग्जाम नहीं है। और उम्मीदवारों का मध्य प्रदेश वेयरहाउस कॉरपोरेशन भर्ती के लिए चयन साक्षात साक्षात्कार, दस्तावेज सत्यापन और चिकित्सा परीक्षण के आधार पर किया जाएगा। मान के चलिए आपका ये मेडिकल टेस्ट किया जाएगा और आप लोग जो जो डॉक्यूमेंट देंगे उसी के अनुसार आपका सिलेक्शन किया जाएगा। और वहीं बात की जाए इसमें आपका डॉक्यूमेंट्स की, तो आप लोग देखिए डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए। गोदाम चौकीदार भर्ती के लिए उम्मीदवारों के पास क्या क्या होने चाहिए, देखिए आधार कार्ड, मार्कशीट टेंथ का, ट्वेल्थ का मार्कशीट, पद अनुसार डिग्री, डिग्री या फिर डिप्लोमा अन्य भर्तियों के लिए, और जाति प्रमाण पत्र लागू, ठीक है, और passport size photo, mobile number, email ID और हस्ताक्षर इत्यादि। बहुत ईजी ईजी है, सबके पास होगा, ठीक है। बात की जाए अप्लाई कैसे करना है, तो देखिए अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले नीचे दिया गया एक नीचे एक आ, ये है एप्लीकेशन का मैं फॉर्म दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, उसको आपको पहले डाउनलोड कर लेना है। आपको फॉर्म में देखिए क्या क्या रखना है। आवेदन पत्र में मांगी गई आवश्यक जानकारी को ध्यानपूर्वक पहले पढ़ लेना, ठीक है, क्या क्या मांगा गया। उसके बाद पद अनुसार जरूरी दस्तावेज, जैसे मैंने बोला ना डिप्लोमा वगैरह, ठीक है, वही आपको, और सभी का फोटोकॉपी आपको अटैच करना है। और निर्धारित स्थान पर फोटो चिपका कर हस्ताक्षर करें, हस्ताक्षर करें। और जो फॉर्म होगा, मैंने बोला ना डिस्क्रिप्शन पे एक डाउनलोड लिंक दूंगा, उसका फॉर्म पे वहाँ पर फ़ोटो चिपकाना है। भरे गए फॉर्म को लिफाफे में डालकर लिफाफे के ऊपर बड़े बड़े अक्षरों में पद का नाम और विज्ञापन संख्या लिखें, ठीक है।
इसके बाद फॉर्म को नीचे दिए गए पते पर पोस्ट द्वारा भेज दें, ठीक है। ये देखिए, ये जो पीडीएफ है इसका डाउनलोड लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। यहाँ पर आपको डिटेल भर देना है, फ़ोटो वगैरह कुछ छोटा मोटा डिटेल है आपको भर देना है। और जो आपको इसके मतलब फॉर्म के जो इसको पैक जब आप कीजिएगा आप लोग अपने डॉक्यूमेंट के साथ, फोटोकॉपी वगैरह के साथ, और बाहर में आपको लिख देना है बड़े बड़े अक्षरों में, ठीक है। क्या लिखना है वो मैं बताता हूँ आपको। ये वाला लिख कर आप लोग को पोस्ट कर देना है, ठीक है, पते पर। और जो एड्रेस रहेगा वो एड्रेस आप लोग देख लीजिए यहाँ पर, ये वाला एड्रेस, इस एड्रेस पर आप लोग को पोस्ट कर देना है, ठीक है। कंप्लीट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।